Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, जब भी हम अपने लिए कोई भी नई bike या scooter खरीदते हैं तो उस टाइम पे खुशी बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन कई बार बहुत सारे लोग इस खुशी के मौके पे जोश में होश गंवा देते हैं और शोरूम से जैसे ही bike या scooter की डिलीवरी लेते हैं उसके बाद ही तुरंत एक ऐसी बहुत बड़ी गलती कर देते हैं जिससे नए bike या scooter के इंजन को बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो इस वीडियो में पहले मैं आपको एक ऐसी गलती बताऊंगा जो कि आपको बिल्कुल नहीं करनी है, फिर मैं आपको एक ऐसा पॉइंट बताऊंगा जो कि आपको बिल्कुल करनी है। तो इस तरह से आपको इस वीडियो में टोटल दो जानकारियां मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। चलिए पहले गलती की बात करते हैं और ये वाली जो गलती है वो दो अलग अलग सिचुएशन में बहुत सारे लोग करते हैं। देखिए पहला सिचुएशन क्या हो गया कि जब हम लोग अपने लिए कोई bike या scooter खरीदते हैं तो कई बार इस तरह का सिचुएशन होता है कि जो शोरूम है वो हमारे घर के नज़दीक नहीं होता है। कई बार शोरूम तीस किलोमीटर, चालीस किलोमीटर, पचास किलोमीटर दूर होता है, कई बार तो दूसरे डिस्ट्रिक्ट में होता है, कई बार दूसरे स्टेट में होता है और वहां से जाके अपने लिए bike या scooter को खरीद के अपने घर तक लेके आते हैं। ठीक है, तो मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूं। देखो मैं रांची में रहता हूं, रांची में बीएमडब्ल्यू का शोरूम है और जब मैं अपने इस bike की डिलीवरी ले रहा था उस टाइम पे दो बंदे आए हुए थे पटना से। रांची से पटना की जो दूरी है वो करीब आप मान लो तीन सौ साढ़े तीन सौ किलोमीटर है, ठीक है, इतनी है। अब देखिए डिलीवरी के वक्त वो दोनों बंदे जो आपस में बात कर रहे थे वहीं से ये जो गलती है जो निकल कर आती है, वो आपस में बात कर रहे थे कि भाई अभी तो बहुत देर हो गया, शाम होने वाला है, तो आज हम लोग यहीं रुक जाते हैं, कल सुबह हम लोग निकलेंगे रात पटना के लिए, ठीक है, रांची से पटना के लिए। और वो आपस में बात कर रहे थे कि bike तो बढ़िया है, आराम से सौ किलोमीटर तो बिल्कुल पता नहीं चलेगा, सौ का स्पीड एक सौ दस एक सौ बीस में भी चला सकते हैं, रोड भी बढ़िया हो गया है, तो बिल्कुल हम लोग को तीन सौ साढ़े तीन सौ किलोमीटर की जो जर्नी वो पता नहीं चलने वाली, मजा आएगा, फुल स्पीड में चलाएंगे। अब फ्रेंड्स ऐसी गलती बहुत से लोग करते हैं, जब अपने नए bike या scooter को खरीदते हैं तो उसके बाद अपने bike का जो स्पीड है उसे टेस्ट करने के लिए कैसी भाग रही है, टॉप स्पीड कितना मिल रहा है, हाईएस्ट गियर जो फुल गियर है, जो टॉप गियर है, वहां पे कैसा स्पीड मिल रहा है, इस चक्कर में अपने bike या scooter को हमेशा लगातार, आप इस बात में गौर कीजिएगा, लगातार लंबे समय तक उस टाइम पे क्या करते हैं कि हाई स्पीड में चलाते रहते हैं, इंजन का रेड लाइनिंग करते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा थ्रॉटल लेके, बहुत ज़्यादा एक्सेलेरेटर लेके लगातार चलाते रहते हैं नए bike या scooter के इंजन को। ये बहुत ज़्यादा डेंजरस है। डेंजरस कैसे वो मैं आपको बताऊंगा, मैं सेकंड सिचुएशन भी आपको बता देता हूं ताकि सभी लोग क्लियर हो जाए। सेकंड सिचुएशन ये होता है कि भले ही आप शोरूम से निकाल के जब घर जा रहे हैं उस टाइम आपने नॉर्मल चलाया, लेकिन बहुत से लोग क्या करते हैं कि नेक्स्ट डे या दो चार पाँच दिन के बाद फिर से अपने bike को निकालते हैं दोस्तों के साथ एक पार्टी करने के लिए या कहीं भी कोई डेस्टिनेशन चुन के वहां तक जाने के लिए क्या करते हैं, सेम यही गलती करते हैं, इंजन की रेड लाइनिंग करते हैं, बहुत हाई स्पीड में अपने bike या scooter के इंजन को चलाते हैं और लगातार चलाते हैं। आप मान लो दस किलोमीटर, बीस किलोमीटर, पचास किलोमीटर लगातार हाई स्पीड में चला रहे हैं।
अब यहाँ पे नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाता है नए इंजन को, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो जो इंजन होता है जब वो नया होता है तो इंजन के जितने भी पार्ट्स होते हैं उनका जो सरफेस है वो पूरी तरह से स्मूथ यानी कि चिकना नहीं होता है, उनमें इम्प्योरिटीज़ होती है। हालांकि बहुत ही प्रिसाइजली इन पार्ट्स को बनाया जाता है, फिर भी इनमें इम्प्योरिटीज़ होती है। और जब आप नए bike या scooter के इंजन को चलाते हो, नॉर्मली भी चलाते हो, तो आप गौर करना कि इंजन ज़रूरत से ज़्यादा, नॉर्मल से ज़्यादा गर्म होने लगता है नया इंजन। क्योंकि नए इंजन के साथ ये होता है कि जब नए इंजन को आप चलाते हो अपने bike या scooter को, उस टाइम पे दिक्कत ये होता है कि इन पार्ट्स का आपस में जो फ्रिक्शन है, जो घर्षण है, वो ज़्यादा होता है, क्योंकि पार्ट्स का सरफेस चिकना नहीं तो वो ज़रूरत से ज़्यादा घिसते हैं। जब घिसते हैं तो ये मेटालिक पार्ट गर्म होते हैं, इंजन भी गर्म होता है। और जब ये घिसते हैं ये पार्ट्स आपस में, खास करके मैं cylinder वगैरह की बात कर लूँ, तो वहाँ पे क्या होता है कि ये जो इम्प्योरिटीज़ है वो दूर होते जाती है और पार्ट्स चिकना होते जाते हैं। और इसके साथ ही जो हमारे इंजन के जितने भी मूविंग पार्ट्स हैं इनका सिंक्रोनाइजेशन हो पाता है, उनका तालमेल बेहतर तरीके से बैठ पाता है नए इंजन के साथ। ये होता है करीब आप मान लो 500, 1000, 1500 किलोमीटर तक इस बात का ख्याल रखना होता है। लेकिन जैसे आप शोरूम से निकालते ही इंजन की रेड लाइनिंग करते हो, फुल स्पीड में लगातार लंबे समय तक चलाते हो, तो उससे क्या होता है कि इन पार्ट्स का जो फ्रिक्शन है, जो घर्षण है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, वेयर एंड टीयर वो बढ़ जाता है, ये पार्ट्स जरूरत से ज़्यादा घिस जाते हैं और उस इम्प्योरिटीज़ की वजह से क्या होता है कि बहुत सारे पार्ट्स डैमेज हो जाते हैं। मैं आपको यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि ये जो डैमेज है वो आपको तुरंत दिखाई नहीं देगा, ऐसा नहीं कि 500, 1000, 2000 किलोमीटर में दिखाई देगा, वो लॉन्ग टाइम में जो इंजन का लाइफ है, जो इंजन के पार्ट्स का लाइफ है, वो कम कर देता है। जब 20,000, 25,000 किलोमीटर चला लोगे तो कई बार पुराने शुरू में इस गलती को करने की वजह से इंजन को खुलवाना भी पड़ जाता है। और कई बार बहुत सारे ऐसे केसेस है कि नए में ही 500, 1000 किलोमीटर में अगर लगातार इंजन की रेड लाइनिंग करते जाओगे आप, तो नए bike के इंजन तक को खुलवाने का नौबत आ जाता है, क्योंकि जो cylinder का बोर वगैरह वो बहुत ज़्यादा मार खा जाता है, इंजन का परफॉर्मेंस, पावर आउटपुट, माइलेज एकदम से ड्रॉप हो जाता है। तो शुरुआत में कम से कम आप, मैं आपको बताना चाहूँगा 1000 किलोमीटर तक आप इंजन की रेड लाइनिंग नहीं करो। बीच में एक बार 80, 100, 120 भी चले जाते हो थोड़ा दूर के लिए, 100, 200, 500 मीटर के लिए, 1 किलोमीटर के लिए, तो दिक्कत नहीं है। लेकिन लगातार अगर इंजन की रेड लाइनिंग करते रहोगे नए इंजन के साथ तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और इस गलती को आपको बिल्कुल नहीं करना है। अब जो दूसरी जानकारी जो कि आपको करनी है उसे बताने से पहले कार से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा।
अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास कार है और आप अपने कार के लिए 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Boodmo dot com. Boodmo dot com online spare parts के एक्सपर्ट हैं और यहां से आप इंडियन कंपनीज के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी की कार्स है उनके भी 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से ऑर्डर कर सकते हो। इंटरफेस बहुत ही आसान है, जस्ट आपको अपने कार की manufacturing company, model, year, variant को डालना है। उसके बाद आप अपने कार के मॉडल के हिसाब से 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से यहाँ पे सर्च कर सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे अपने कार के मॉडल के हिसाब से OEM catalogue भी देखने को मिल जाएगा।
कार के हर एक सेक्शन के लिए, जैसे कि इंजन, ट्रांसमिशन, स्टीयरिंग और बाकी के सभी सेक्शन के लिए अलग-अलग कैटलॉग आपको देखने को मिल जाएगा। उस कैटलॉग में उस सेक्शन के सारे पार्ट्स का आपको डिटेल देखने को मिलेगा। पार्ट का नाम, पार्ट का नंबर, पार्ट का डिस्क्रिप्शन, वो पार्ट कितना लगेगा, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही आप हर एक पार्ट की अपने कार के साथ कंपैटिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो और अगर पार्ट आपके कार के साथ कंपैटिबल हो जाए तो फिर आप उसे आसानी से यहां से ऑर्डर कर सकते हो। यहां पे आपको 10 दिन का रिटर्न पॉलिसी भी देखने को मिल जाएगा। तो Boodmo डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो प्लीज आप Boodmo डॉट कॉम पे जाए और वहां से अपने कार के लिए स्पेयर पार्ट्स को जरूर से ऑर्डर करें।
चलिए अब मैं आपको दूसरी जानकारी के बारे में बताता हूं जो कि आपको करनी है। अब फ्रेंड देखिए, जिस दिन जिस वक्त आपने अपने bike या scooter को शोरूम से निकाला है उस टाइम से लेकर जब आपने पहली बार अपने bike या scooter के इंजन ऑयल, जिसे बहुत से लोग मोबिल कहते हैं, इंजन ऑयल को चेंज कराया है, यानी कि फर्स्ट सर्विसिंग तक, इस बीच में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं जिनका ख्याल रखना होता है। हालांकि इन सारी बातों को मैं नहीं बताने वाला हूं क्योंकि इसके ऊपर मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो है जिसको मैंने डिटेल में प्रैक्टिकली bike को चलाकर इसके बारे में बताया है। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जस्ट मैं आपको ये राय देने वाला हूं कि इस बीच में फर्स्ट सर्विसिंग कराने से पहले तक आप कम से कम अपने bike या scooter को आप 1000 किलोमीटर तक, 1000 किलोमीटर तक जरूर से चलाएं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि नए नए निकाल तो लेते हैं, अब चाहे वो बिजी हो या किसी और वजह से, वो बहुत ही कम चलाते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा 200, 250, 300 किलोमीटर ही चलाते हैं और उसके बाद जाके इंजन ऑयल को चेंज करा देते हैं, फर्स्ट सर्विसिंग करा देते हैं, क्योंकि टाइम आ जाता है और फ्री सर्विस का, फर्स्ट सर्विस का एक टाइम होता है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा कि अगर आप चाहते हो कि इंजन लंबे समय तक हेल्दी रहे तो आपके अपने bike या scooter का जो इंजन का जो run-in period है, शुरू का फर्स्ट सर्विसिंग तक का पीरियड है, इसमें जरूर से bike या scooter को चलाना चाहिए और कम से कम तो 1000 किलोमीटर जरूर चलाना चाहिए। तभी जो इंजन के जितने भी पार्ट्स है इनका बेहतर तरीके से सिंक्रोनाइजेशन हो पाता है, पार्ट्स का जितना भी फ्रिक्शन निकलना है, जो वेयर एंड टेयर है, वो सब हो पाता है। और जब फिर आप फ्रेश इंजन ऑयल डालते हो उसके बाद एकदम से आप देखोगे इंजन का एक तो कूलिंग ठीक हो जाएगा, मतलब इंजन ज़्यादा गर्म नहीं होगा और एकदम से आपको माइलेज भी इंप्रूव देखने को मिलता है। आप इस बात का ख्याल रखें। अगर 200-250 किलोमीटर चलाने के बाद आप चले जाते हो सर्विसिंग कराने के लिए तो क्या होता है कि इन पार्ट्स का जितना भी वेयर एंड टेयर है वो सही से नहीं हो पाता, पार्ट्स में इंप्योरिटीज रहती है और फ्रेश इंजन ऑयल डालने के बावजूद क्या होता है कि ये पार्ट्स जो है वो फिर चिप ऑफ होते रहते हैं, इनसे मेटल के पार्टिकल्स निकलते रहते हैं, वो पार्टिकल्स जो है वो इंजन ऑयल में मिल जाते हैं और फिर जब अगली बार आप 4000, 5000 या 3500 में जाते हो सर्विसिंग कराने तो इस बीच में वो इंजन को डैमेज करते हैं। तो कम से कम 1000 किलोमीटर चलाए। और मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि 1500, 200 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर चला देते हैं, ठीक है, 1500 किलोमीटर या 2000 किलोमीटर चला देते हैं, उसके बाद फर्स्ट, फर्स्ट सर्विसिंग कराते हैं। तो ये भी बहुत ज़्यादा गलत है, इतना ज़्यादा भी मत चलाओ, वो भी नुकसान करता है।
जो भी कंपनी ने रिकमेंड किया साढ़े सात सौ से एक हज़ार किलोमीटर आप उतना ही चलाएं और उसके बाद फर्स्ट सर्विसिंग कराएं, ये ज़्यादा बेहतर होगा, आगे चलकर इंजन के लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होने वाला है। तो फ्रेंड्स ये जो दो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो आपको अपनी नई bike या scooter के साथ ध्यान में रखनी है। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.